Now one more concept on percentage. Suppose करो कि something is written like P is increased by 25%। तो इस इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करेंगे? चूंकि हमें कैलकुलेशन में स्पीड की नीड है, स्पीड में कैलकुलेशन हो पाए, तो उसके लिए मैं ये चीज़ें सेपरेटली बता रहा हूँ कि कैसे अगर कोई लैंग्वेज फॉर्म में कुछ इस तरह की लाइन लिखी हुई है तो उसको कैसे इंफॉर्मेशन को यूज करेंगे, कैसे लिखेंगे। तो कहता है P is increased by 25%। तो मैं पूछ रहा हूं new P, new value of P। Suppose करो इस न्यू वैल्यू ऑफ P को मैं P dash बोल रहा हूं। ओके, तो P dash है क्या? P dash है P E plus जो इंक्रीज है। ओके, P plus जो इंक्रीज हुआ है वो वैल्यू, तो ये P plus I P dash है। ओके, अब यहां से देखिए क्या कह रहा है कि P dash क्या हो रहा है, P plus I, तो P तो P ही है और इंक्रीज कितने का हुआ है, 25% का। 25% के इंक्रीज का मतलब है अगर सिर्फ इंक्रीज लिखना है तो 25% अर्थात 1/4 P इतने से इंक्रीज हुआ है। ओके, तो यहां से जो ये क्वांटिटी निकल के आई है ये क्या है, ये है इंक्रीज, और total P dash equal to क्या निकल के आया है, 5P/4, या आप कह लीजिए 5/4 P। जो ये चीज हमने लिखी है ये हम डायरेक्ट भी लिख सकते थे। 25% इंक्रीज, इसका मतलब 100 प्लस 25, 125 अपॉन 100, 125 अपॉन, तो 5/4 डायरेक्टली है। यहां से एक चीज आप देखिए, P dash upon P equal to, ये मुझे क्या मिल गया है, ये 5/4, और ये क्या चीज मिल गई है, ये मुझे मिल गया है रेशियो। जैसा कि मैंने बोला था कि रेशियोज का यूज आगे पूरे के पूरे एप्टीट्यूड में कहीं पर भी हो सकता है। अगर रेशियो की फॉर्म में चीजें आ जाती हैं तो हमारे लिए उनको कैलकुलेट करना काफी इजी हो जाता है। ठीक है, तो कैसे इसको यूज करना है वो तो मैं आगे बताऊंगा, बस अब यहाँ पर इतना बताना चाह रहा हूँ कि न्यू पी और जो ओल्ड पी है उनका जो रेशियो है वो 5/4 का है।
ओके, यहां से इंक्रीज के, अगर इंक्रीज यहां पर क्या, यहां से इतने से हम क्या देख सकते हैं, इंक्रीज इक्वल टू है 1/4 P। तो यहां से मैं और भी एक चीज देख सकता हूं क्या, कि I upon P equal to 1/4। तो आप यहां से फिर से एक रेशियो आपको और मिल गया। ओके, I equal to 1/4, तो यहां पर एक रेशियो इंक्रीज और ओल्ड P के बीच में मिल गया है। तो ये भी कई बार बहुत यूजफुल होगा। किस तरह से यूजफुल होगा वो आगे मैं न्यूमेरिकल्स में क्वेश्चंस में दिखाऊंगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये था ये फर्स्ट इसके लिए P is increased by 25%। Suppose करो लिखा हुआ P is decreased by 25%, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या लिखा जाएगा, न्यू P मैं फिर से चाह रहा हूं, अगर न्यू P चाह रहा हूं तो P is decreased by, इसका मतलब क्वांटिटी डिक्रीज हुई है मतलब माइनस में हो जाएगी, और ये इंक्रीज की जगह पर क्या आ जाएगा, डिक्रीज आ जाएगा। ओके, 25% से डिक्रीज हुई है तो 25% तो 1/4 P ही होगा, लेकिन ये माइनस में होगा, और यहां से ये क्या होगा, ये 3/4 होगा। तो यहां पर ये रेशियो भी क्या बन जाएगा, 3/4 बन जाएगा। और यहां से ये देखें तो ये यहां पर सिर्फ इतना आएगा क्या, जो डिक्रीज हुआ है, डिक्रीज का परसेंट है वो 25% है ऑफ the original price, तो 1/4 25% मतलब 1/4, और तो ये रेशियो ऐसे ही रहेगा। हाँ, अगर मुझे डायरेक्टली लिखना है, कहता है P is decreased by 25%, P is decreased by 25%, तो मैं कहूंगा कि डिक्रीज 25% से हुआ है, इसका मतलब 100 में से 25 निकल गया, 75 बचा, तो इसका मतलब P है क्या, 75/100 है, 75/100 है, मतलब जो P dash है वो 75/100 P है। यहां से देखिए 3 और ये 4, और अगर यहां से P dash upon P करूं मैं तो ये मुझे क्या मिल रहा है, 3/4, बिल्कुल ऐसा। तो मैं ये भी कुछ नहीं करूंगा, जैसे ही बोलेगा P is decrease by 25% तो मैं डायरेक्टली ये लिखूंगा। ओके, या सिर्फ डिक्रीज की बात कर रहा है तो इसका मतलब 1/4 की बात कर रहा है, डायरेक्टली ये लिखूंगा। ओके, ये इंफॉर्मेशन रेशियो की फॉर्म की मेरे लिए यूजफुल है। Okay, and that's done.